Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. Navodaya Vidyalaya Sangathan यानी कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्लास सिक्स के लिए की क्लासेस चल रही हैं। युवराज हमारे साथ बैठे हुए हैं गाइज, और हम करेंगे कुछ बेहतरीन क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 62 आपके सामने हम लेकर के आ रहे हैं। मैं यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन नहीं बोलने वाला हूँ, मैं क्वेश्चन की पिक्चर आपके सामने क्लियर करने वाला हूँ, और आप लोग क्वेश्चन को देख करके, सुन करके, और आप अपने साथ ही साथ मेरे साथ आप लोग क्वेश्चन भी फ्रेम कर लीजिएगा, अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, और फिर उसके बाद हम लोग इसका सोल्यूशन करेंगे। तो मेरे क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, क्योंकि क्वेश्चन मैं लिखने वाला नहीं हूँ, क्वेश्चन को केवल सुनाऊँगा। क्या लिखा question? 12 men and 15 women can do a piece of work in 21 days. मतलब हाल क्या है भाई साहब? हाल ये है कि 12 men and 15 women, 12 men और, और इस बात को पकड़ना, 12 मैन और 15 women can do a piece of work in 21 days. भाई साहब ये इनमें से कोई दो में से कोई एक एक काम को 21 दिन में करते हैं। हम्म, 21 डेज में। Find the number of days required to complete the same work by 6 men and 2 women. अगर 6 इंसान और 10 औरत, 10 वुमेन है और है, नहीं यहाँ पे एंड है, ओके, 6 मैन एंड 10 वुमेन है, तो आपको बताना है कि कितने डेज में इसको करेंगे।
और नहीं दस।
तो मैंने मान लिया कि इसको एक्स डेज में करते हैं। कितने डेज में? एक्स डेज में। अब देखो भाई पंगा देखो क्या है। पहले वाले सीन में 15 वुमेन काम करती हैं और 12 मैन काम करते हैं, ओके। तो ये समझो कि 12 मैन का जो वर्क है वो 15 वुमेन के बराबर है, यस और नो?
यस।
मतलब 12 मैन का work equal to 15 women. 12 man equals है किसके इक्वल? 15 वुमेन के इक्वल काम में। So 1 man equals to how much? 15 by 12 women. So हमारे पास कितने मैन हैं यहाँ पे? 6 मैन है। तो 6 man equals to 15 upon 12 into 6। Clear हुआ? 6 मैन इक्वल टू 15 अपॉन 12, यानी कि कितना हो गया भाई? 15 बाई ये हो गया 2, that is equal to 15 by 2 women. Okay, 6 man equal to 15 by 2 women. तो स-, पहले केस में, पहले केस में 15 वुमेन है और दूसरे केस में 15 बाई 2 वुमेन है। 15 by 2, sorry, 6 man equal to 15 by 2 women. तो फर्स्ट केस में 15 वुमेन मिल के कितना काम करती हैं? 21 दिन का, और दूसरे केस में 6 मैन एंड 2 वुमेन है। तो यदि मैं <clears throat> 6 मैन की जगह 15 बाई ट्वेल्व वुमेन हो गई। तो इस केस को यदि मैं फिर से एक बार लिखूं तो मैं क्या लिख सकता हूं कि पंद्रह वुमेन जो हैं वो काम में लगाती हैं कितने दिन, ट्वेंटी वन डेज। ओके, और यहां पर कितने मैन हैं, सिक्स मैन। सिक्स मैन किसके इक्वल हैं, फिफ्टीन बाई टू वुमेन के। एंड एंड यानी कि प्लस करना पड़ेगा, कितनी वुमेन है, टेन वुमेन, तो fifteen by two plus ten women को कितने दिन लगते हैं, एक्स डेज लगते हैं। क्लियर और नो? फिफ्टीन बाई टू को हम सॉल्व कर लेते हैं, ये बन जाएगा यार, ये है अपने पास क्या, ये है साढ़े सात है, सेवन पॉइंट फाइव है, फिफ्टीन बाई टू कितना होता है, सेवन पॉइंट फाइव होता है कि नहीं होता है, सेवन पॉइंट फाइव प्लस टेन यानी कि ये हो जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव, मतलब कि सेवनटीन पॉइंट फाइव वुमेन को कितने डेज लगते हैं, एक्स डेज। अब आप ये सोचो कि ये रिलेशनशिप प्रोपोर्शनल है कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। भाई अगर इंसान बढ़ाओगे तो डेज कम होंगे, हाँ या ना, मतलब अगर नंबर ऑफ पीपल्स बढ़ेंगे, वुमेन की संख्या बढ़ेगी तो नंबर ऑफ डेज क्या होंगे, कम होंगे, मतलब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है।
Inversely.
तो फंडा क्या लगेगा, W one upon W two is equal to, okay क्या बनेगा यहाँ पे, X two upon X one, okay या days two upon days one, ऐसा लिख लो, days two upon days one, ये सुनो।
D
तो फर्स्ट केस में कितनी वुमेन है, फिफ्टीन वुमेन है, और इनको डेज कितने लग रहे हैं, ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन नीचे आएगा, ठीक है ना जी। ये ऐसा कुछ कर लो, दिस इक्वल टू दिस, हाँ तो ट्वेंटी वन नीचे आएगा। सेकेंड केस में कितनी वुमेन है, सेवनटीन पॉइंट फाइव है, सेवनटीन पॉइंट फाइव है कि नहीं है, और डेज कितने हैं भाई साहब, यहाँ पे डेज मैंने मान लिए हैं एक्स, क्या मान लिए मैंने, एक्स। तो चलिए इसको सॉल्व करता हूँ मैं, एक्स की वैल्यू निकालनी है, x equal to fifteen into twenty one upon में सेवनटीन पॉइंट फाइव, इसको काट दो भाई साहब, यहाँ पे कितना आ गया, दस आ जाएगा, आ जाएगा ना। चलिए अब वन सेवेंटी फाइव है और यहाँ पे ये है, तो मैं इसको फाइव फिफ्टीन से काटता हूँ, हम्म फाइव से काटता हूँ, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, कितना हुआ, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पे टू बचेगा, Thirty five आएगा भाई।
twenty five. हाँ।
ओके कितना आएगा, थर्टी फाइव।
है
हाँ वन सेवेंटी फाइव में आपने फाइव का डिवाइड करिए, हाँ ठीक है ना, क्लियर हुआ।
फाइव का हो रहा है। हाँ।
फाइव टू ज़ा टेन एंड फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव एंड सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा eighteen, answer eighteen equal to x, मतलब कितने डेज लगेंगे,
हम्म। एटीन।
एटीन डेज। बोलिए क्लियर है एकदम क्वेश्चन?
क्लियर।
तो यहाँ पे एटीन डेज लगेंगे। यार ये क्वेश्चन बहुत बार बच्चे पूछते हैं, यही यही क्वेश्चन बार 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 पूछते हैं बच्चे, क्योंकि टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। गाइज क्लियर है एकदम ना? बिल्कुल क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं गाइज।
Sixty three.
क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 63 क्या कह रहा है, a fish tank length breadth and height is, भाई फिश टैंक तो बना लूं मैं, लेंथ ब्रेड्थ हाइट तो देखी जाएगी। चलो भाई साहब ये फिश टैंक बनने वाला है, हम्म, ये फिश टैंक बन गया। Okay, a fish tank length breadth and height is 40 centimetre, length है 40 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ है 60 सेंटीमीटर और हाइट है 50 centimetre. Okay, this is L, this is B and this is H, L B H. It contains 50 litre of water. How much water is needed to fill it completely? Okay यार, लीटर को सेंटीमीटर में बदलना है।
लीटर को सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में?
यस जी हाँ, लीटर को सेंटीमीटर में बदलना है, because litre भी क्या है, वॉल्यूम होता है, और सेंटीमीटर क्यूबिक भी क्या होता है, वॉल्यूम होता है। तो लीटर, हाँ बोलने में गलती हो गई, लीटर को सेंटीमीटर क्यूबिक में बदलना है।
आपको सेंटीमीटर में
तो देखो भाई, 1 लीटर कब बनता है, 1 लीटर कित-, कितने पे बनता है ये समझो पहले। 1 लीटर ना, हाँ वो तो है, 1 लीटर इक्वल टू 1000 एम एल, बिल्कुल सही है।
वन थाउजेंड एम एल,
1 लीटर इक्वल टू 1000 एम एल, और बिल्कुल ऐसे का ऐसे ही 1 litre equal to 1000 centimetre cubic, 1000 centimetre cubic, क्योंकि जी हाँ 1 litre equal to 1000 centimetre cubic.
एक लीटर इक्वल
पता है आपको, अगर आप कोई ऐसा डिब्बा बनाओ जिसकी लेंथ भी 10 सेंटीमीटर हो, ब्रेड्थ भी 10 सेंटीमीटर हो और हाइट भी 10 सेंटीमीटर हो, तो अगर आपका वो डिब्बा जो बनेगा जिसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट 10 सेंटीमीटर की है, वो डिब्बा बनेगा, लेंथ भी 10 है, ब्रेड्थ भी 10 है और हाइट भी 10 है, तो वो जो बॉक्स आपका बनेगा वो बनेगा length into breadth into height, 10 into 10 into 10, that is equal to 1000 centimetre cubic. और 1000 सेंटीमीटर क्यूबिक को ही हम बोलते हैं 1 लीटर। क्या बोलते हैं बच्चों?
वन लीटर
हम्म, 1 लीटर। ठीक है, तो 1 लीटर का बॉक्स बनाने के लिए आपको 10 10 10 सेंटीमीटर की साइड लेनी पड़ेगी, तो बन गया। अब सबसे पहले मैं इसका वॉल्यूम निकाल लेता हूं। तो इसका volume length into breadth into height, 40 into 60 into 50 centimetre cubic,
fifty into forty into sixty into fifty, six four twenty four into five, one hundred twenty,
120 आ गया और 3 जीरो ये आ गए, 1 2 3।
तीन जीरो एक दो तीन, वन हंड्रेड ट्वेंटी
हम्म, ये कंप्लीट है, ये कंप्लीट इसका टोटल वॉल्यूम है, ये इसका टोटल वॉल्यूम है। अब क्वेश्चन का क्या कहना है? क्वेश्चन का कहना है it contains 50 litre of water, इसके अंदर 50 लीटर ऑफ वाटर है, तो ये तो we total हो गया। अब वाटर का वॉल्यूम कितना इसके अंदर भरा हुआ है, 50 लीटर में, this equal to 50 litre, 50 multiply by 1000, Centimetre cubic.
one thousand Centimetre cubic
तो ये आ गया भैया fifty thousand centimetre cubic.
cubic.
Okay, question का कहना है कि how much water is needed to fill it completely.
इसको माइनस
देखिए total capacity one lakh twenty thousand थी और भरा इतना है, तो कितना चाहिए? सत्तर हजार, क्योंकि जो है भाई इतना भरा हुआ है तो volume of the remaining, remaining volume equal to one lakh twenty thousand minus सत्तर हजार, सेवेंटी थाउजेंड।
सत्तर बिल्कुल सेवन
बोलो कितना बचेगा भाई साहब? ओ गलत कर दिया, fifty thousand, fifty thousand minus होगा ना, remaining volume equal to total volume minus water जितना भरा है, तो कितना आ गया बोलिए? Seventy thousand, seventy centimetre cubic.
thousand
अब ऑप्शन किसमें है? लीटर में है, तो मजे की बात है, seventy into thousand centimetre cubic, और वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूबिक को बोलते हैं एक लीटर, तो आंसर कितना आएगा?
seventy litre seventy litre.
seventy litre. बिल्कुल सही आंसर आ गया सेवेंटी लीटर। डन है बच्चों?
Done.
Okay, अगला सवाल की ओर चलेंगे बच्चों। चलिए गाइस अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बता रहे हैं युवराज हमें, question number sixty, question number sixty हम पढ़ते हैं। The length of the rectangular plot of a land is four times of the breadth. Okay, तो ये रेक्टेंगुलर प्लॉट है, कह रहा कि इसकी जो लेंथ है ब्रेड्थ की चार गुनी है, तो मैं ब्रेड्थ को मान लेता हूँ एक्स, तो लेंथ कितनी हो जाएगी? फोर एक्स, बिल्कुल सही, फोर एक्स हो जाएगी।
Four into x
A square swimming pool of the side eight metre occupies one eighth plot of the one eighth part of the plot. चलो भैया, कह रहा अब एक स्विमिंग पूल पे आ जाओ। A squaring, a square swimming pool, एक squaric swimming pool of the side eight metre, ये जो एट मीटर साइड का मतलब ये भी एट है, ये भी एट है, लेंथ ब्रेड्थ सब इक्वल होती हैं। ओके, तो इसका एरिया कितना होगा? इसका एरिया होगा length into breadth sixty four metre square, eight into eight ये मीटर में है।
sixty four
ओके, तो ये कितना हो गया? सिक्सटी फोर मीटर स्क्वायर। क्या कह रहा question? Question
square cube नहीं।
metre square, sorry sorry sorry, metre square. अब क्वेश्चन का कहना है कि जो स्विमिंग पूल का एरिया है इसके एरिया का वन एट्थ है। ओके, कितना है?
One
one eighth. मैं फिर से लिख रहा हूं इसको, area of swimming pool equal to one by eighth, one eighth area of plot.
of area
बोलो जी हाँ है ना। तो स्विमिंग पूल का एरिया कितना आया है? Sixty four equal to one by eight time plot का area length into breadth, x into four x.
sixty four
बोलिए क्लियर है? X into four x.
four x
चलिए इसको काट देता हूं मैं, फोर से लगे हाँ तो फोर वन जा फोर और फोर टू जा eight, तो ये चला गया हमारे पास में कितना?
eight
वन ट्वेंटी एट। कितना हो गया? One twenty एट। क्लियर हो गया? इक्वल टू वन ट्वेंटी ये टू, एक्चुअली जल, थोड़ा जल्दबाजी नहीं करूँगा, आराम से लिखूँ, नहीं तो बच्चे फिर बोलेंगे कमेंट बॉक्स में अरे गुरुजी क्या हो गया। सिक्सटी फोर टू इधर से चल जाएगा multiply two equal to x into x, दो एक्स हो गया तो क्या आ गया बन गया एक्स का स्क्वायर, बना कि नहीं बना?
बना।
Sixty four into two equal to one twenty eight equals to x का square. So x equals to under root one twenty eight, बोलिए हाँ है ना, अंडर रूट वन ट्वेंटी एट। अब वन ट्वेंटी एट को सॉल्व करने का एक तरीका है, तो लॉजिकली आप सॉल्व कर लो। लॉजिकली कैसे सॉल्व हो सकता है? देखो भैया लॉजिकली ऐसे सॉल्व हो सकता है कि सिक्सटी फोर इंटू टू होता है one twenty eight, sixty four into two कितना होता है देख लो करके, टू फोर जा एट और सिक्सटी सिक्स टू जा ट्वेल्व, यस और नो। और सिक्सटी फोर का रूट कितना आता है, एट बाहर आ जाएगा, तो आंसर आएगा एट रूट टू मीटर। कितना आएगा? एट रूट टू मीटर।
नहीं।
तो करेक्ट आंसर इसका एट रूट टू मीटर होना चाहिए। Then the length of the plot, okay okay okay, length पूछी है भाई प्लॉट की, हमने तो क्या निकाल दिया है, हमने क्या निकाल दिया है, हमने तो अभी निकाला है एरिया निकाला है, हमने क्या निकाला है इसका एरिया, अभी हमने एक्स की वैल्यू निकाली है, सॉरी हमने अभी एक्स की वैल्यू निकाली है, नो प्रॉब्लम बच्चों जी, एक्स की वैल्यू आ गई है एट रूट टू, कितनी आ गई एक्स की value?
Eight root two.
Eight root two. अब हमको चाहिए, देखो जी आप लोग अच्छे से समझो, ये हमारे पास x की वैल्यू आ गई, x तो समझ में आ गया ना सभी को। अब हमको चाहिए length of plot, length of plot मतलब पेरीमीटर, लेंथ ऑफ प्लॉट मतलब Perimeter यानी कि प्लॉट की लंबाई।
Perimeter.
तो देखो भैया ये फोर एक्स है तो ये भी कितना होगा फोर एक्स, और ये भी कितना होगा X, तो फोर एक्स फोर एक्स कितना हो गया एट एक्स, और eight x plus two x कितना हो गया टेन एक्स, कितना हो गया टेन एक्स।
Four x. X. Eight x.
तो पेरीमीटर होगी टेन एक्स, कितनी होगी Ten x, तो ten into x, ten multiply by x यानी एट रूट टू।
Ten x.
तो ये कितना आ रहा है हमारे पास में, ये हमारे पास में आ रहा है एट्टी रूट टू। अब मिस्टेक हुई है क्या, कोई आंसर देखना पड़ेगा फिर से। क्वेश्चन का कहना है the length of a rectangular plot is of a land is the length of a rectangular plot of a, ओ भाई साहब फिर गलती कर दी मैंने, मैंने पेरीमीटर निकाल दिया मगर क्वेश्चन में लेंथ पूछा है, क्या पूछा है लेंथ पूछा है। देखो यार क्या हो रहा है हम लोगों से भाई, लेंथ पूछा तो लेंथ बताओ ना, तो लेंथ इसकी कितनी है, लेंथ है फोर एक्स है, कितनी है लेंथ फोर एक्स है। मैंने पेरीमीटर बता दी, लेंथ मतलब टोटल लेंथ थोड़ी ना बोली, लेंथ यानी ये होती फोर एक्स, लेंथ और ब्रेड्थ जानते हो ना, तो length equal to four x है, तो फोर और मल्टीप्लाई बाई एक्स, एक्स कितना आया है eight root two, eight root two, four eight जा कितना होता है thirty two root two metre.
Thirty two root two.
Bill अब बिल्कुल सही है भाई, हम क्या क्या निकाल दिए, हमने पेरीमीटर निकाल दिया था, एक्स की वैल्यू तो खैर नीड पड़ेगी मगर पेरीमीटर की जरूरत नहीं क्योंकि क्वेश्चन ने लेंथ पूछा है, पेरीमीटर नहीं पूछा, ठीक है ना, पेरीमीटर नहीं पूछी है।
अब सही आया। पेरीमीटर एक्स की वैल्यू।
अगर क्वेश्चन बोलता कि बाउंड्री बताओ या है ना पेरीमीटर बताओ तब अपनों को पढ़ता करता पड़ता, बट क्वेश्चन ने पूछी केवल लेंथ, तो मेरे को बतानी थी फोर एक्स, तो ये लो जी मैंने आपको बता दिया है कि फोर एक्स कितना होगा thirty two root two. Clear है।
हाँ।
अब ऐसे क्वेश्चन में गलती क्या होती है कि बच्चे ना आंसर निकाल करके x की वैल्यू ही लगा देते हैं बहुत बार, क्योंकि उनको लगता है x सबसे कठिन चीज़ है, वही आ गया तो वही आंसर होगा, बट ऐसा नहीं है, आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। अच्छा, किसी बच्चे से ये नहीं बनता कि रूट वन ट्वेंटी एट कैसे सॉल्व करें, तो उसका तरीका मैं आपको बता दूं। जैसे अंडर रूट वन ट्वेंटी एट आपको सॉल्व करते नहीं बन रहा, आपका दिमाग नहीं चल रहा है, तो आप लोग क्या करो, फैक्टराइज कर लो। वन ट्वेंटी एट को किससे, दो बार जाएगा, ये सिक्सटी फोर टाइम आएगा, ओके सिक्स फोर, फिर टू टाइम्स फिर से जाएगा तो कितने बार गया, थर्टी टू, फिर टू से गया तो सिक्सटीन, फिर टू से गया तो एट, फिर टू से गया तो फोर, और फिर टू से गया तो टू, और फाइनली टू से गया तो वन।
Eight
तो देखिए कितने टू हैं, one two three four five six seven. तो रूट वन ट्वेंटी एट को आप क्या लिख सकते हो, रूट वन ट्वेंटी एट को लिख सकते हो आप सात बार two, two into two into two, और फिर two into two into two, छः हो गए, एक और लिख लो। अब जोड़ियां बना लो, ए जोड़ी बन गई, एक जोड़ी बन गई, एक जोड़ी बन गई, एक जोड़ी से केवल एक सिंगल टू बाहर आएगा, तो एक जोड़ी का टू, एक जोड़ी का टू, एक जोड़ी का टू, ये बेचारा अंदर ही रह जाएगा। आंसर टू टू ज़ा फोर टू ज़ा eight, correct answer is eight root two, eight root two. क्या है, लेंथ है ये, तो मीटर में आंसर होगा, याद रखिएगा, ये एरिया नहीं है, लेंथ है, तो length is in metre. Clear हो गया, क्लियर है। तो ये x की वैल्यू आई है बच्चों, किसकी वैल्यू आई है, x की। अब आपको चाहिए थी फोर एक्स, तो four into eight root two, that is equal to how much, thirty two root two.
thirty two root
Yes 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 yes.
Five
चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही ब्यूटीफुल है गाइस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की मैं बात करता हूँ।
forty three four हाँ।
forty four, तो फोर्टी फोर क्वेश्चन मैं पहले आपके सामने पढ़ देता हूँ। A constant, a constable is one hundred fourteen metre behind a thief. बेटा ये कांस्टेबल है, यानी कि थानेदार, हवलदार, हवलदार, थानेदार नहीं, ये कांस्टेबल है और ये इसके आगे एक थीफ जा रहा है। इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो है वन हंड्रेड फोर्टीन मीटर। ओके, अच्छी बात है। The constable runs twenty one metre and thief fifteen metre in a minute. अब कांस्टेबल की स्पीड मैं बता देता हूं। कांस्टेबल की जो स्पीड है वह है ट्वेंटी वन मीटर प्रति पर मिनट। ट्वेंटी वन मीटर पर, मतलब एक मिनट में ट्वेंटी वन मीटर दौड़ जाता है कौन, कांस्टेबल। और जो थीफ की स्पीड है वो है fifteen metre per minute, fifteen metre per minute. Clear हो गया है ना। तो कांस्टेबल की स्पीड जो है ट्वेंटी वन मीटर पर मिनट है और इसकी जो थीफ की स्पीड है फिफ्टीन मीटर पर मिनट है। बोलो क्लियर हो गया। अब आपका सवाल है कि ये इसको पकड़ने में ज़्यादा तेज से कौन दौड़ रहा है, कांस्टेबल, और ये धीमा दौड़ रहा है, ठीक है।
Constable
तो अब ये ट्वेंटी वन से दौड़ रहा है और ये फिफ्टीन से दौड़ रहा है, दोनों ही दौड़ रहे हैं।
दोनों ही दौड़ रहे हैं। तो इफेक्टिव स्पीड कितनी बनेगी, जिसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिव स्पीड। क्या बोलते हैं? रिलेटिव स्पीड। तो रिलेटिव स्पीड कितनी बनेगी? जो रिलेटिव स्पीड बनेगी, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं, तो ज़्यादा वाले में से कम माइनस को माइनस कर दो, तो 21 माइनस फिफ्टीन, आंसर कितना हुआ?
सिक्स सिक्स मीटर।
6 मीटर पर मिनट। समझ गए ना? ये स्पीड बनेगी, मतलब जो इफेक्टिवली स्पीड जो इसको समझ में आएगी थीफ को कि मेरी तरफ दौड़ते आ रहा है, वो 6 से ही समझ में आएगी।
हम्म।
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हुआ।
क्लियर हुआ? अगर अभी भी समझ में नहीं आ रहा तो ऐसे समझो, इसकी 21 है तो 21 को लिख सकते हो 15 प्लस 6, बोलो हाँ।
हम्म।
और ये भी कितने से दौड़ रहा है? 15 से, तो 15 इसकी और 15 इसकी है शुरू वाले पार्ट की, तो ये तो कैंसिल होगा एक तरीके से, इंपैक्ट इसका पड़ेगा नहीं, पड़ेगा इंपैक्ट किसका? 6 का। आ गई बात समझ में ना? मैंने एक दिन बताया था ना कि दो मोटरसाइकिल अगर दोनों एक ही रफ्तार से चल रही हैं और आप दोनों हाथ मिला के बड़े आराम से कुछ दूर तक जा सकते हो, क्योंकि ये रिलेटिव वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? जीरो। कितनी हो जाएगी?
ज़ीरो।
क्योंकि आपकी भी वही स्पीड, आपकी वही स्पीड है, तो कोई किसी को आगे पीछे जाता हुआ समझ में नहीं आएगा।
नहीं
हाँ, बट ये छः से ज़्यादा है तो इसको ये दिखेगा कि अरे मेरी तरफ आ रहा है, तो मतलब ये इसको मेनली छः की स्पीड से चलना है और टाइम निकालना है। तो आप लोग जानते हो टाइम इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड।
स्पीड।
तो भैया डिस्टेंस कितनी है? 114 मीटर। स्पीड कितनी है? 6 मीटर पर मिनट, 6 मीटर पर मिनट। हाँ जी, 6 मीटर पर मिनट। तो 6 को काट दो भाई, 19 से काटिए, 19 से 6 बार जाता है, 19 की टेबल में 6 बार आता है 114। ओके 19, सो 6 19 या 114, तो correct answer equals to 19 minute, 19 minute. आ गई बात समझ में कि नहीं आई?
सही है।
भाई total time equal to distance upon speed, distance है 114 मीटर, स्पीड कितनी है? 6 मीटर पर मिनट, ठीक है ना। तो ये मिनट पलटी मार के कहाँ चला जाएगा? ऊपर, और मीटर से मीटर हो गया कैंसिल। 6 की टेबल में कितने बार आएगा? 19 बार आएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ?
हो गया।
तो ये हो गया। और ज़्यादा सीखना है तो आप इसको डिवाइड करके कर सो, या दो दो से काट दो पहले, तो 2 से काट दोगे 114 अपॉन सिक्स, तो टू थ्री जा सिक्स और टू फाइव जा टेन और टू सेवन जाइए, और 6 की टेबल में पढ़ लो, 19 थ्री जा फिफ्टी सेवन।
अरे नहीं।
क्लियर हो गया जी? एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
चलिए डन। गाइस अगला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन नंबर 53 मैं आपको करा रहा हूँ। पहले क्वेश्चन मैं आपको सुना देता हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा। The highest score of a inning was three by eleven of the total and the next highest was three by eleven of the remainder.
If these scores are differed by nine then the total score is, आप यहाँ ध्यान देंगे प्लीज, फोकस here. सबसे पहले देखिए इसमें बात की गई है कि जो हाईएस्ट स्कोर है in a inning is three upon eleven of the total. तो हम मानते हैं let the total score is equal to x. कितने रन हैं टोटल?
X.
X run हैं। टोटल हम मान लेते हैं कि एक्स रन हैं। सो हाईएस्ट स्कोर, हाईएस्ट स्कोर जो होगा वो होगा three upon eleven of the total. तो three upon eleven of the x ये हो गया, यानी कि थ्री एक्स अपॉन इलेवन हो गया। ये क्या हो गया? हाईएस्ट स्कोर। क्या हो गया ये?
Highest score.
ठीक है ना, मतलब टोटल रन बने हैं कितने?
हाँ।
एक्स।
एक्स।
एक्स का एक हिस्सा है जो हाईएस्ट स्कोर है वो है थ्री एक्स अपॉन इलेवन।
Eleven.
अब रिमेनिंग पार्ट कितना होगा? इसमें से इसको माइनस कर दो, x minus three x upon eleven. Clear? So ये यहाँ वन है तो ये कितना बन जाएगा? This is will be eleven x minus three x upon eleven. Eleven में से थ्री का कितना बच गया? Eight x upon eleven. Yes और no? So what is the remaining part?
Eleven x upon eight x upon eleven.
Remaining part equal to L eight x upon eleven. Eight x upon, आप क्वेश्चन क्या कह रहा है?
Eleven.
क्वेश्चन कह रहा है and the next highest was three upon eleven of the remainder. तो ये तो पहला हाईएस्ट था, अब नेक्स्ट हाईएस्ट, नेक्स्ट हाईएस्ट कितना है? नेक्स्ट हाईएस्ट जो है वो है three upon eleven of the remainder. Three upon eleven of the remainder ये है एट एक्स अपॉन इलेवन है कि नहीं है?
Remainder.
ये हो गया three upon eleven of the remainder. So it will be three upon eleven multiply by eight x upon eleven. Clear हुआ कि नहीं हुआ? सो कितना हो गया? एट थ्री ज़ा twenty four, twenty four x upon eleven का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन।
One.
तो ये आ गया। तो दो हाईएस्ट हमारे पास आ चुके हैं, एक आ चुका है फर्स्ट हाईएस्ट और एक आ चुका है सेकेंड highest.
Second highest.
अब क्वेश्चन का कहना है कि इन दोनों हाईएस्ट के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है? वो है नाइन। कितना है?
नहीं।
नाइन। तो अब देखो दोनों में बड़ा हाईएस्ट कौन सा है? इसका डिनोमिनेटर छोटा है, मतलब इसका डिनोमिनेटर छोटा है, मतलब ये बड़ा हाईएस्ट। और क्वेश्चन ने waste sorry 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 big highest पहला वाला है, first highest three x upon eleven. Question ने भी बोल रखा है this is highest, first highest, और यह है नेक्स्ट हाईएस्ट, मतलब टीम में सबसे ज़्यादा वाले रन और उसके बाद वाले रन। ऐसे मान लो रोहित शर्मा के रन और विराट कोहली के रन, नहीं नहीं उल्टा हो गया, कोहली के ज़्यादा होते ना, तो ये कोहली के रन मान लो और ये किसके रन मान लो, उसके रोहित शर्मा के। ओके, कह रहा है इन दोनों का जो डिफरेंस है वो नाइन है। तो पहला हाईएस्ट कितना है? थ्री एक्स अपॉन इलेवन, बड़ा रन, Three x upon eleven minus second highest कितना आया भाई साहब? Twenty four x upon one twenty one, twenty four x upon one twenty one. दोनों के हाईएस्ट का डिफरेंस कितना दे रखा है? नाइन। कितना दे रखा है?
Nine.
इलेवन और वन ट्वेंटी वन का कितना होगा एलसीएम? वन ट्वेंटी वन। कितना होगा? One twenty one, because eleven and one twenty one, so this is eleven से एक बार और ये इलेवन बार, इलेवन इलेवन या वन ट्वेंटी वन, फिर अगेन इलेवन से one time one time, so answer is one twenty one, दोनों का मल्टीप्लाई करके डन। नाउ इलेवन का डिवाइड किया तो इलेवन आया, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री x minus one twenty one, one twenty one ही आएगा, कितना आ गया? ट्वेंटी फोर एक्स इक्वल टू कितना? नाइन। थर्टी थ्री में से थर्टी थ्री में से ट्वेंटी फोर गए, कितना आएगा?
Six three nine.
Nine x. Nine x upon one twenty one equal to nine. Clear? So nine x की वैल्यू निकालो यहाँ से, तो nine x equal to nine multiply by one twenty one, because ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हमें चाहिए है, तो nine into one twenty one, nine कहाँ चला जाएगा? अपॉन में, नाइन से नाइन क्या हो गए? कैंसिल। आंसर कितना आ गया? वन ट्वेंटी वन। तो जो टोटल रन है वो कितने आ गए हैं? वन ट्वेंटी वन। को क्वेश्चन है टोटल स्कोर ही पूछा था कि टोटल स्कोर कितना होगा, so the correct answer is one twenty one. Clear? So total score equal to one twenty one. Done guys. Okay guys, so this is over from this Yuvraj batch and I hope you are doing so well in your examination. Thank you so much from my end. This is Lokesh along with the Yuvraj Khandelwal. Thank you so much. Bye bye.